Hey guys welcome back to my another video. मैं हूं आपका दोस्त अरुण नागर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं Maruti Nexa Fronx top end variant हमारे सामने खड़ा है, जीटा वेरिएंट है। दो इंजन ऑप्शन आपको fronx में मिलते हैं, 1.2 litre natural aspirated engine and 1 litre turbo charge engine, जो आपको टॉप एंड वेरिएंट में ही देखने को मिलता है जीटा के अंदर। सारी चीज़ें वीडियो में कवर करेंगे, क्या माइलेज है, क्या सारे फीचर आते हैं। बाकी उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो यार फ्रंट लुक अगर आप देखोगे तो सेंटर में आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है एंड ये आपको पूरा एक टच मिल जाता है क्रोम का। रेडिएटर ग्रिल आपको मैट फिनिश के साथ मिलती है। यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाएंगे एंड फुल्ली एलईडी हेडलैम्प्स आपको मिल जाते हैं। हेडलैम्प आपके काफ़ी डाउन है तो आपको फॉग लैम्प की ज़रूरत नहीं होती है। एंड साइड प्रोफाइल अगर आप देखेंगे तो यार कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। फुल ब्लैक आर सिक्सटीन के अलॉय आपको देखने को मिलते हैं। व्हील आर्च क्लाइडिंग आपको देखने को मिल जाएगी। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की आप बात करोगे तो 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है आपको fronx के अंदर। O R V M body coloured मिलते हैं with L E D turn indicator. Door handle आपको बॉडी कलर्ड मिल जाएंगे, बट टॉप एंड वेरिएंट में भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर, कीलेस एंट्री वगैरह देखने को नहीं मिलता है। टॉप पर आप देखोगे तो आपको टॉप पर रूफ रेल मिल जाती है एंड शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। एंड बात करें अगर इसके इंजन की तो इसमें आपको वन लीटर टर्बो चार्ज इंजन मिल रहा है जो आपको पावर प्रोड्यूस करता है। 98 पी एस की पावर है एंड 147 न्यूटन मीटर का टॉर्क है। एंड अगर माइलेज की हम बात करें तो यार ये जो टर्बो चार्ज इंजन है आपका, ये आपका थोड़ा माइलेज कम देता है। अगर कस्टमर फीडबैक की हम बात करें तो टॉप एंड वेरिएंट आपका टर्बो चार्ज वाला जो माइलेज देता है 14 से 15 की देता है। वही अगर आप इसमें 1.2 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड वाला इंजन आप लेते हो, बेस या बेस से ऊपर वाले डेल्टा प्लस वेरिएंट तक वो आपका आता है, तो वो आपका सेम बलेनो वाला है एंड माइलेज भी आपकी वही आती है सेम बलेनो वाली, 18, 19 और 20 तक डिपेंड ऑन ड्राइव इतना माइलेज ही आपकी निकाल देती है। बाकी आपको उसमें पावर एंड टॉर्क ज़्यादा नहीं मिलेंगे, उसमें फिर आपको 86 पी एस की पावर मिलेगी एंड 130 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा, बट माइलेज आपको अच्छी खासी मिल जाएगी। अब चलते हैं रियर की तरफ, तो मैं आपको रियर प्रोफाइल दिखा दूँ। एंड कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आती है यार, पूरी कूप शेप आपको देखने में लगती है। सुजुकी का लोगो, fronx की बैजिंग मिल जाती है। स्मार्ट हाइब्रिड है, स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग आपको यहाँ पर मिल जाएगी।
रियर डिफॉगर मिलता है, वाइपर नहीं मिलेगा, high mounted stop lamp, shark fin antenna and reverse parking sensors आपको मिल जाएंगे। एंड यहाँ पर आपको रियर सिल्वर स्किड प्लेट मिल जाती है। एंड अब बात करें बूट की, तो मैं आपको बूट दिखा दूँ, रिक्वेस्ट सेंसर के साथ आती है। एंड ये कुछ इतना बड़ा बूट आपको मिलता है यार, 308 लीटर का बूट स्पेस आपको मिलता है fronx के अंदर। ये यार इसमें काफ़ी सारी पोलोथीन वगैरह रखी हुई है। और एंड एक चीज़ मैं आपको यूनिक यहाँ पर दिखा दूँ, अगर आप ये वाला पार्ट देखते हो तो ये आपके जैक एंड टूल वगैरह जो हैं आपको यहाँ पर मिलते हैं। तो यार ये ऐसे ही आपके अलग से निकाल के नहीं रखे हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है यहाँ पर नेक्सा ने दी है। एंड स्पेयर व्हील आप देखोगे तो इधर आपको स्टील रिम के साथ स्पेयर व्हील देखने को मिलता है। एंड ये जो आपकी रियर वाली सीट है 60-40 स्प्लिट ऑप्शन के साथ आती है। आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग सीट को फोल्ड कर सकते हैं एंड अपना बूट स्पेस इंक्रीज कर सकते हैं। एंड अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। अंदर आपको क्या कुछ देखने को मिलता है, तो उससे पहले मैं आपको की दिखा दूं। कुछ इस तरीके की की आती है रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ, लॉक अनलॉक दोनों ही रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ है। एंड डोर अगर आप ओपन करोगे तो यार यहाँ पे ये आपको खूबसूरत सा इंटीरियर देखने को मिलता है। रेडिश सा टच आपको पूरे इंटीरियर में दिया है ड्यूअल टोन के अंदर। डोर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको ये वाला पार्ट पूरा सॉफ्ट टच मिलता है रेडिश सा। एंड ये आपके all power windows, lock unlock, O R V M electric adjustable and foldable. And ये आपके क्रोम में नहीं मिलेंगे आपको डोर हैंडल वगैरह। यहाँ आप करीब एक आधा लीटर की बोतल रख सकते हैं, इतना स्पेस मिलता है। इंफोटेनमेंट के लिए आपको स्पीकर वगैरह विंडोज़ के अंदर मिल जाते हैं, डोर्स के अंदर। एंड ड्राइवर सीट आपको 6 वे एडजस्टेबल नहीं मिलती है यार, ये काफ़ी मतलब टॉप एंड वेरिएंट है। 6 वे एडजस्टेबल ड्राइवर सीट यहाँ पर होनी चाहिए थी, बट नहीं, ये आपकी फिक्स्ड है। हेडरेस्ट हाइट एडजस्टेबल मिलते हैं driver and co driver. And अब बैठे गाड़ी के अंदर, तो अंदर मैं आपको दिखा दूं, सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील आप देखोगे तो सेम यार बलेनो वाला स्टीयरिंग व्हील आपको मिलेगा। Rear flat bottom steering wheel है। लेफ्ट में आपको इंफोटेनमेंट के कंट्रोल मिल रहे हैं, volume up down, track, next, previous and ये ब्लूटूथ वगैरह के लिए। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मैं आपको दिखा दूं यार, तो ये आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है यार, बिल्कुल पूरा एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने को मिल रहा है। देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है यार, एनालॉग जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होता है वो काफ़ी प्रीमियम लुक देता है। आ, लेफ्ट में आरपीएम के लिए, राइट में स्पीडोमीटर वगैरह हो गया। एंड ये आ, इधर एक डिजिटल मिलता है छोटा सा, इधर आप फ्यूल गेज वगैरह, टेम्परेचर एंड ये टाइम वगैरह, ये सारी चीज़ें यहाँ पर शो हो रही है। एंड सेंटर में अगर आप देखोगे 7 इंचेस का एप्पल कारप्ले एंड्रॉयड ऑटो के साथ इंफोटेनमेंट सिस्टम आता है। एंड फुल्ली क्लाइमेट कंट्रोल एसी है। इधर आपको एक यूएसबी पोर्ट मिल जाता है एंड इधर एक आपको 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाएगा। यहाँ पर आपको टू कप होल्डर्स मिल जाते हैं एंड इधर कुछ स्पेस मिलता है, अपना फोन वगैरह रख सकते हैं। टॉप पर आप देखेंगे तो मैनुअल डिमिंग के साथ आईआरवीएम आपको मिल जाएगा। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है। बाकी ऑटोमेटिक भी आती है, वो आपकी करीब डेढ़ लाख रुपए कॉस्टली हो जाएगी। अगर इसके हम प्राइस की बात करें, दस लाख छप्पन हज़ार रुपये एक शोरूम प्राइस है मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ। वहीं अगर आप इसमें जाओगे ऑटोमेटिक में तो ये आपकी करीब बारह लाख रुपए की हो जाएगी। एंड यहाँ आप देखेंगे तो आपको कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलेगा, वो आपको आफ्टर मार्केट एसेसरीज में लगवाना होगा। एंड अब बात करें यार सीट्स की, तो सीट मेरे को काफ़ी कंफर्टेबल लगी, जो बकेट फिट है ना यार, मतलब जो ग्रिप है इनकी, आप यहाँ पे देखोगे तो ग्रिप काफ़ी ज़बरदस्त मिलती है यार सीट की। ये मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी कंफर्टेबल यार ये सीट्स हो जाती हैं। एंड डैशबोर्ड अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट आपको ट्रिपल सेड आप इसको बोल सकते हो। ये आपका मैट फिनिश ब्लैक हो जाता है, फिर इधर आपको एक सिल्वर टच मिल जाता है, फिर एक रेडिश शेड मिल जाता है आपको। एंड ग्लव बॉक्स आप देखोगे यार, कुछ इतना बड़ा ग्लव बॉक्स आपको देखने को मिलता है। तो यार ये है अपना इंटीरियर। अब चलते हैं रियर सीट पर। रियर सीट पर आपको क्या कुछ कंफर्ट देखने को मिलता है fronx के अंदर, वो चीज़ें देख लेते हैं एक बार। एंड ये रियर डोर अगर आप देखोगे तो again dual tone soft touch आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ड्राइवर एंड को ड्राइवर के डोर टाइप। एंड यहाँ पर आपको स्पीकर वगैरह मिल जाते हैं रियर डोर्स के अंदर भी। एंड इधर आपको करीब एक लीटर की बोतल आप रख सकते हैं, इतना स्पेस मिलता है रियर वाले डोर में। फ्रंट वाले डोर्स में आपको उतना स्पेस नहीं मिलता था। एंड सीट की आप बात करोगे तो यार तीन लोग इजीली बैठ सकते हैं, इतना स्पेस इस पर है। तीन हेडरेस्ट मिलते हैं आपको, हाइट एडजस्टेबल मिलते हैं, तीनों के तीनों सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट का ऑप्शन है। आप यहाँ से सीट को कुछ इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं दोनों को अपनी नीड के अकॉर्डिंग। एंड बैठें गाड़ी के अंदर। तो मैं आपको स्पेस दिखा दूं। अगर आप नी रूम की बात करें तो यार करीब इतना नी रूम मिलता है स्पेस के मामले में, नो डाउट कोई इशू नहीं है यार, काफ़ी ज़बरदस्त स्पेस यहाँ पर fronx में आपको मिलता है। एंड मिले भी क्यों ना यार, अगर गाड़ी का प्राइस वगैरह आप देखोगे ना तो वो ऑलमोस्ट बलेनो से तीन लाख रुपए महंगी पड़ती है ये गाड़ी आपको। तो ये तो करना ही पड़ेगा, थोड़ा सा प्रीमियमनेस, थोड़ा कंफर्ट गाड़ी में रखना पड़ेगा। एंड थाई सपोर्ट की मैं बात करूं तो यार थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा आपको मिलता है, आप रिलैक्स इजीली बैठ सकते हैं। एंड मैं आपको हेडरूम दिखाऊं तो करीब इतना हेडरूम मिलता है, ये थोड़ा सा कम मेरे को लगा, I think इतना हेडरूम नहीं लगा मेरे को, थोड़ा कम है। अगर कोई ब्रेकर वगैरह होगा तो हो सकता है मेरा सर यहाँ पर टच हो, तो हेडरूम की थोड़ी दिक्कत है। बाकी और कुछ क्या मिलता है आपको रियर पैसेंजर के कंफर्ट के लिए, यहाँ पर आपको एक यार 12 वोल्ट का सॉकेट दिया है। एटलीस्ट <laughs> यहाँ पर आपको एक यूएसबी पोर्ट वगैरह मिलना चाहिए था, बट अनफॉर्चुनेटली आपको नेक्सा ने वो नहीं दिया है। एंड इधर आपको कुछ फ़ोन वगैरह रखने के लिए स्पेस मिलता है, यहाँ आप अपना पूरा फ़ोन रख सकते हैं अगर आप कोई चार्ज वगैरह करते हैं तो। बाकी और आपको रियर एसी वेंट वगैरह ऐसा कुछ आपको नहीं मिलेगा सेकंड रो के अंदर। टॉप पर आप देखोगे तो आपको एक रीडिंग लैंप मिल जाता है सेंटर में, एंड उधर आपको ड्राइवर एंड को ड्राइवर की तरफ भी फ्रंट में भी आपको रीडिंग लैंप मिल जाता है, एंड एक सेंटर में रीडिंग लैंप मिल जाता है। तो यार ये थी अपनी Fronx top end variant petrol के अंदर। एंड सीएनजी पे आप जाओगे तो आप सिग्मा एंड डेल्टा दोनों वेरिएंट्स पे जाते हो, बेस एंड सेकंड बेस आपको दोनों मिल जाएंगे। बट पेट्रोल में आपको टॉप एंड वेरिएंट सिर्फ पेट्रोल में मिलेगा, सीएनजी में नहीं मिलेगा। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.